श्री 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 नमस्तो भ्याम। आपने चंदन लगाया हाथ की हतेली पर एक स्वाट चावल के दाने जो घर से गिनकर लेकर गए हो उसको हतेली में रखा एक चावल का दाना नहीं चड़ाया है हतेली में रखकर जो विशेश कामना जैसे किसी कर्मकांडी ब्रहामन से तुषा जाए पूजन होने के बाद मैं विशेश अर्ग दिया जाता है विशेश अर्ग विशेश कामना के दें एक स्वाट अक्षत्य दाने हाथ में हो और आपकी कामना करकर जिस कारे के लिए आपने बाबा को आजा इस परश किया है हाथ में लेकर जहां पने चंदन लगाया है उसी जगा पर हतेली से बाबा को आप चंदन वाले इस्थान पर उस एक सो आट चावल के ताने को रख देना चाहिए छोड़ देना चाहिए या लगा देना चाहिए करिए लिशेश अर्द का महत्रत किसी कर्मकांडी ब्रह्मन से यह पूझना कि इसका फ़ल क्या है ऑगां करिये आप बालू की शीवलिग की जगह ऻुक्ना यों कि आप किसी मंत्र में जाकर शिवलीग का मात्र सिर्च कर लेना भी केवल इसपर्श कर लेना जार्प तरिफ शिवलिंग के निर्मान का कहल है केवल शुना नहीं है इस परश का मतलब होता है संकर भगवान को आप चन्नन ले गए हो की नहीं ले गए हो अश्टगंद ले गए हो की नहीं ले गए हो पर ये तो मुझे विश्वास है कि एक लोटा जल लेकर जरूर जाते हो जल चणाने के बाद भी अगर आप तीन उंगलियां शिवलिंग पर अगर मात्र धुमा देते हो तो समझ लो कि आप प्रती दिन पार्थिव शिवलिंग का अंद्रमान कर रहे हो प्रती दिन आप शिवलिंग का इस पर समात्र घुमाने पर ही पार्थी शिवलिंग का दिना